पाकिस्तान में चुनाव और एक लंबी कश्मकश के बाद गठबंधन की सरकार बन गई है, जिसके मुखिया बने शहबाज शरीफ। और दूसरी बार प्रधानमंत्री बनते ही शहबाज शरीफ ने कश्मीर का राग आलाप दिया है। PM बनते ही उन्होंने कहा कि आइए हम सब साथ आएं और नेशनल असेंबली को कश्मीरियों और फिलिस्तीनियों की आज़ादी के लिए एक प्रस्ताव पारित करने के लिए बुलाएं। अपने पहले PM कार्यकाल के दौरान भी शहबाज शरीफ ने भारत को लेकर कई बार बयानबाजी की है और एक बार फिर से उन्होंने कश्मीर का ख्वाब देखा है। लेकिन जो शहबाज आज भारत के खिलाफ इतना जहर उगल रहे हैं, क्या आप जानते हैं कि वो शहबाज शरीफ एक समय में भारत और खासकर दिल्ली के मुरीद हो गए थे? जी हाँ, ये बात है साल 2013 की, जब शहबाज पाकिस्तान के पंजाब प्रांत के मुख्यमंत्री थे। वे पंजाब के मुख्यमंत्री प्रकाश सिंह बादल के निमंत्रण पर दिल्ली होते हुए पंजाब जा रहे थे। उन्होंने राजधानी आने के बाद तत्कालीन प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह से शिष्टाचार भेंट भी की थी, मुलाकात की थी। आपको बता दें कि शहबाज शरीफ का खून वैसे तो भारत का ही है, मतलब विभाजन से पहले शहबाज शरीफ के पूर्वज अमृतसर के पास तरन तारण जिले के एक गांव जट्टी उमरा में रहते थे। जब सैंतालीस में भारत का बंटवारा हुआ तो शहबाज शरीफ के पूर्वज लाहौर चले गए। इसके बाद उन्होंने दिल्ली मेट्रो में भी सफर किया। जब शहबाज दिल्ली आए तो उन्होंने दिल्ली मेट्रो में भी सफर किया। अब पाकिस्तान में जनता के लिए इस तरह की एडवांस सेवाएं अब जाकर के आई हुई हैं, जो कि भारत में दशकों पहले आ गई थी। दिल्ली मेट्रो लाहौर में चलती है, जो जिसका जिसकी शुरुआत लगभग 2017 में हुई थी। साल 2013 में जब शहबाज भारत आए तो उन्होंने पटेल चौक मेट्रो स्टेशन से राजीव चौक तक सफर किया। इस दौरान वे पटेल चौक में मेट्रो म्यूजियम देखने भी गए थे। वो भारत में लगातार होती आधुनिकीकरण और भारत की मेहमान नवाजी के मुरीद हो गए थे। हालांकि शहबाज शरीफ हजरत निजामुद्दीन औलिया की दरगाह भी जाना चाहते थे, मगर वे नहीं जा सके। उन्होंने इस छोटे से सफर के दौरान दिल्ली मेट्रो स्टेशनों को देखा। वे दिल्ली मेट्रो के कामकाज को देखकर खासे प्रभावित भी हुए थे। वे मेट्रो के शीर्ष अधिकारियों से भी मिले, जहां उन्होंने मेट्रो के पूरे प्रोजेक्ट, इसके कामकाज और संचालन से संबंधित जानकारियां ली। उन्हें बताया गया था कि दिल्ली में मेट्रो रेल का जाल बिछने से यहां लाखों लोगों का रोज का अपने दफ्तरों और फिर अन्य जगहों पर आने जाने का सफर बेहद सुहावना और आरामदायक हो गया है। शहबाज शरीफ ने मेट्रो रेल प्रोजेक्ट रेल के विभिन्न पक्षों को जाना, समझा। उनके साथ उनके प्रतिनिधिमंडल के सदस्यों के अलावा दिल्ली में पाकिस्तान उच्चायोग के कुछ अफसर भी थे। जानकारों का कहना है कि शहबाज शरीफ वापस स्वदेश लौटे तो उन्होंने अपने पंजाब प्रदेश की राजधानी लाहौर में मेट्रो प्रोजेक्ट के काम को गति दी। तब तक वहां मेट्रो रेल प्रोजेक्ट अनेक अवरोधों में फंसा हुआ था। लाहौर में मेट्रो रेल 2017 में शुरू हो गई थी, हालांकि वो दिल्ली मेट्रो रेल की तुलना में बहुत छोटी है।
जो शहबाज आज भारत का विरोध और आज़ाद कश्मीर का राग आलापते हैं, वे जानते हैं कि भारत से वे किसी भी मामले में अपनी तुलना नहीं कर सकते। साल 2017 में जब लाहौर में मेट्रो प्रोजेक्ट की शुरुआत हुई थी तो चीन की मदद से इस प्रोजेक्ट को गति मिली थी। उस समय ये प्रोजेक्ट महज 27 किलोमीटर तक बना हुआ था, जिसमें लगभग एक दर्जन से ज़्यादा मेट्रो स्टेशन पड़ते थे। जी हाँ, 27 किलोमीटर के मेट्रो रेल के जो प्रोजेक्ट में एक दर्जन से ज़्यादा स्टेशन पड़ते थे, जिसमें कि उसके बाद लाखों लोगों का सफ़र जो है वो आसान हो पाया, क्योंकि लाहौर के एक छोर से दूसरे छोर में जाने में पहले करीब करीब ढाई से तीन घंटे का समय लगता था, जबकि उसके बाद वो सफ़र लगभग 40 से 45 मिनट का हो गया। इसके बाद लाहौर में मेट्रो प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट को जब गति मिली तो जाहिर सी बात है कि उन्होंने भारत के मेट्रो प्रोजेक्ट को देख करके ही कहीं ना कहीं अपने दिमाग में उसका आइडिया ज़रूर बनाया, प्लान ज़रूर बनाया होगा, जिसको लेकर के शहबाज शरीफ अब जो है पाकिस्तान में बार बार जब भारत का राग आलापते हैं, आज़ाद कश्मीर का राग आलापते हैं, तो वो जानते हैं कि भारत किस तरीके से एडवांस हो गया है। और
VK NEWS राष्ट्र के नाम।